बच्चों, आज हम लोग क्लास नाइन्थ का वर्कशीट सॉल्व करेंगे। Worksheet नंबर थर्टी सेवन, भूगोल की वर्कशीट है ये, जो कि Hindi medium में। इंग्लिश मीडियम की वर्कशीट हम पहले ही अपलोड कर चुके हैं। अब हम Hindi medium वाली वर्कशीट को सॉल्व करते हैं। सेम वही है, बस बच्चों Hindi medium में है। देखिए हमारे जो यहाँ पे टॉपिक जो दिया गया है, टॉपिक है हमारा प्राकृतिक वनस्पति तथा वन्य प्राणी। ठीक है, तो हम चलिए हम पहले एक बार पढ़ लेते हैं, then हम इसके आंसर्स करेंगे। ठीक, हमारा देश भारत विश्व के मुख्य बारह जैव विविधता वाले देशों में से एक है, यानी कि जो ट्वेल्व डाइवर्सिटी वाले देश हैं उनमें से भारत जो है वो एक है। लगभग सैंतालीस हज़ार विभिन्न प्रजातियों के पौधे पाए जाने के कारण यहाँ पर भारत में कितनी प्रजातियाँ पाई जाती हैं? सैंतालीस हज़ार विभिन्न प्रजातियाँ पाई जाती हैं। कारण ये देश विश्व में दूसरे स्थान पर और एशिया में चौथे स्थान पर है, सॉरी विश्व में दसवें स्थान पर है और एशिया में चौथे स्थान पर है। ठीक है, भारत में लगभग पंद्रह हज़ार प्रजातियों के फूलों के पौधे, जो कि विश्व में फूलों के पौधों का छः परसेंट है, यानी कि भारत में लगभग पंद्रह हज़ार प्रजातियां फूलों की पाई जाती हैं, जो कि अगर हम वर्ल्ड के अकॉर्डिंग, विश्व के अकॉर्डिंग बात करें तो उसका छः प्रतिशत भाग है। भारत देश में बहुत से बिना फूलों वाले पौधे जैसे फर्न, शैवाल तथा कवक यानी फंजाई भी पाए जाते हैं। भारत में लगभग नब्बे हज़ार जातियों के जानवर तथा विभिन्न प्रकार की मछलियाँ ताज़े तथा समुद्री पानी में पाई जाती हैं। ठीक है, प्राकृतिक वनस्पति का अर्थ क्या है? ठीक है, प्राकृतिक वनस्पति का अर्थ है वनस्पति का वह भाग जो वो मनुष्य की सहायता बिना अपने आप पैदा होता है और लंबे समय तक उस पर मानवीय प्रभाव नहीं पड़ता, इसे अक्षित वनस्पति भी कहते हैं। अक्षित वनस्पति यानी कि वर्जिन वेजिटेशन भी कहते हैं। वह वनस्पति जो कि मूल रूप से भारतीय है उसे देशज वनस्पति कहते हैं तथा जो वनस्पति भारत के बाहर से लाई गई है अथवा आई है उन्हें विदेशी वनस्पति कहते हैं। किसी क्षेत्र या समय यानी कि काल में विशेष के पौधे को फ्लोरा पादप कहा जाता है और वन्य प्राणियों को प्राणी जगत या फौना कहा जाता है। बच्चों, फूलों को या प्लांट्स को फ्लोरा कहा जाता है और जो जानवर होते हैं उन्हें फौना कहा जाता है। वनस्पति तथा वन्य प्राणियों में विविधता के कारण, जो इतनी विविधताएं हैं वनस्पति और वन्य प्राणियों में, वो किस कारण है, उसके कुछ कारण दिए गए हैं यहाँ पे नीचे। सबसे पहला है धरातल। धरातल में क्या क्या भाग? भूभाग, यानी कि धरातल के स्वभाव का वनस्पति पर गहरा प्रभाव पड़ता है, यानी कि भूमि किस प्रकार की इसका बहुत प्रभाव पड़ता है। उपजाऊ भाग या प्राय किसी कृषि की जाती है, जबकि उबड़ खाबड़ या समतल भूभाग पर जंगल तथा घास के मैदान है। मीन्स जो उपजाऊ भूमि होती है वहाँ पे तो हम लोग कृषि करते हैं, लेकिन जो ज़मीन उबड़ खाबड़ है उसको हम लोग जंगल के रूप में छोड़ देते हैं या घास के मैदान के रूप में। अगला है मृदा।
यानी कि मिट्टी। मरुस्थल की बलुई मिट्टी में कटीली झाड़ियाँ, यानी कि रेगिस्तान की जो बलुई मिट्टी होती है यहाँ पे कटीली झाड़ियाँ तथा नदियों के डेल्टा में मैनग्रोव पाए जाते हैं। आपने सुना होगा सुंदरबन डेल्टा के बारे में, जहाँ पे मैनग्रोव फॉरेस्ट पाए जाते हैं। पर्वतों की ढलानों में जहाँ मृदा की परत गहरी है, शंकुधारी वन पाए जाते हैं। पर्वतों की ढलान जहाँ पे, जैसे पर्वत है इसकी ढलान जहाँ पे है वहाँ पे शंकुधारी वन पाए जाते हैं। ठीक है, अगला है हमारा बच्चों जलवायु। जलवायु में कौन-कौन से कारक प्रभावित करते हैं? सबसे पहला है तापमान। वनस्पति की विविधता तथा विशेषताएं तापमान और वायु की नमी पर निर्भर करती हैं। वनस्पति किस प्रकार की है, उसकी डाइवर्सिटी कैसी होगी, विविधता कैसी होगी, ये निर्भर करेगा कि वहाँ का तापमान कैसा है और वायु में नमी है कि नहीं है। तापमान का अत्यधिक कम होना या अत्यधिक बढ़ना प्राय वनस्पति के लिए प्रतिकूल होता है, यानी कि अगर टेम्परेचर तापमान अधिक बढ़ जाए या कम हो जाए तो उसके लिए प्रतिकूल होता है, मीन्स अनुकूल नहीं होता। ठीक है, दूसरा पॉइंट, सूर्य का प्रकाश। किसी स्थान पर सूर्य के प्रकाश के का समय वहाँ के अक्षांश समुद्र तल से ऊंचाई व ऋतु पर निर्भर करता है। मीन्स वहाँ पे कितना सूर्य प्रकाश आएगा उसका अक्षांश यानी कि लैटिट्यूड समुद्र तल से ऊंचाई और ऋतु पर निर्भर करता है। प्रकाश अधिक मिलने पर वृक्ष जल्दी बढ़ते हैं, यानी ज़्यादा प्रकाश मिलेगा तो वृक्ष जल्दी बढ़ेंगे। अगला है वर्षण। वर्षण में क्या होता है, अधिक वर्षा वाले क्षेत्रों में कम वर्षा वाले क्षेत्रों की अपेक्षा सघन वन पाए जाते हैं, यानी कि वर्षा ज़्यादा होगी तो वहाँ पे जंगल जो होंगे वो घने घने पाए जाएंगे। अब हम लोग क्वेश्चन आंसर डिस्कस कर लेते हैं बच्चों। क्वेश्चन आंसर पहला है हमारा, पहला प्रश्न है, भारत में कितने प्रकार की पादप प्रजातियां पाई जाती हैं? तो इसका उत्तर होगा भारत में सैंतालीस हजार प्रकार की प्राकृतिक वनस्पतियां, प्राकृतिक पादप प्रजातियां पाई जाती हैं। ठीक है, भारत में सैंतालीस हजार प्रकार की पादप प्रजातियां पाई जाती है। दूसरा है, वनस्पति से आप क्या समझते हैं? अपने आसपास पाए जाने वाले कुछ पौधों के नाम भी लिखने। वनस्पति क्या होती है? हमारे आसपास पाए जाने वाले जो पेड़ पौधे होते हैं उसी को हम लोग वनस्पति कहते हैं। और अपने आसपास पाए जाने वाले जो कुछ पेड़ पौधे हैं उनका नाम आप लिख सकते हैं, जैसे नीम हो गया, शीशम हो गया, आम का पेड़ हो गया, ये सब हमारे आसपास पाए जाने वाले कुछ वनस्पतियां हैं। ठीक है, तीसरा है हमारा अक्षित वन किसे कहते हैं? आपके द्वारा गमलों में उगाए गए पौधे किस प्रकार भिन्न है? अक्षित वन हम लोग किसे कहते हैं? देखिए आपकी worksheet में ही दिया गया है। प्राकृतिक वनस्पति का अर्थ है वनस्पति का वह भाग जो कि मनुष्य की सहायता के बिना अपने आप पैदा हो, लंबे समय तक उस पर मानवीय प्रभाव असर नहीं पड़ता, इसे अक्षित वनस्पति भी हम लोग कहते हैं। ठीक है, और इसमें अगर हमें पूछा गया है कि आपके द्वारा गमलों में उगाए जाने वाले पौधे किस प्रकार भिन्न हैं? तो हमारे द्वारा गमलों में उगाए जाने वाले जो पौधे होते हैं उस पर हमारा प्रभाव पड़ता है, लेकिन जो अक्षित वनस्पति होती है उसके ऊपर हमारा प्रभाव नहीं पड़ता। ठीक है, अगला है हमारा देश, किन्हीं दो देशज और विदेशज वनस्पति के उदाहरण दीजिए। देशज वनस्पति में आप लोग उदाहरण दे सकते हैं, जैसे हमारा ब्लू स्टेम हो गया, नीला तना हो गया, और इंडियन ग्रास यानी कि भारतीय घास हो गई, और वाइल्ड सी ओट्स और जंगली समुद्री ओट्स हो गया। ये सब हमारा किसका एग्जाम्पल है? ये सब हमारा देशज का एग्जाम्पल है, यानी कि उदाहरण है। और जो हमारा विदेशी है, विदेशज वनस्पति, उसका उदाहरण हो सकता है coastal mangrove stand, coastal mangrove stand, desert soil यानी कि मरुस्थलीय मिट्टी, और कल्टीवेटेड गार्डन यानी कि कल्टीवेटेड गार्डन का मतलब होता है खेती बाड़ी वाले मैदान। ठीक है, प्रश्न पांचवा है, वनस्पति तथा वन्य प्राणियों में विविधता के क्या कारण है? तो वनस्पति तथा वो वन्य प्राणियों में विविधता का कारण बच्चों क्या क्या है? विविधता के कारण है कि इसका जो धरातल है, धरातल में भूभाग, मृदा और जलवायु में तापमान, सूर्य प्रकाश और हमारा वर्षण, ये सभी हमारा क्या करता है कि विविधता का कारण बनता है। वनस्पति तथा वन्य प्राणियों में विविधता का कारण है धरातल और जलवायु, और जलवायु में भी क्या तापमान, सूर्य प्रकाश और वर्षण जो है विविधता का मुख्य कारण बनता है। I hope आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी हो then please like, subscribe and share this video. Thank you for watching the video.